ब्रह्म्चर्यव शिक्षा मंगल भवन मंगल हारी शुरी राम मुलख प्रभुजे जग सुख कारी ध्यान एक यहां और बतावें उपदेश अनूपम को सुन पावें मुनियों का था एक समागम हरी हरानन्द का भी आगम यज्यविधी सबने मिलकीनी गुपालानन्द को शिक्षा दीनी ब्रह्म्चर्य का धर्म बताया प्रभु कृपा का सार जताया वचन कर्म से तुम लो पाल गुरु आग्या को मन ही संभाल विपरीत कर्म ना कभी करपाना आग्या के विपरीत ना जाना ध्यान भजन भी जो करपाओ गुरु नर्देश से मन में लाओ तन को भूल भी ना श्रिंगारो पान तबूल को ना तुम धारो तामबूल पान को जो धरे और करे श्रिंगार ब्रह्म चर्य से वह गिरे लो मन में यह धार द्रिष्टी नीचे करके चालो इस विध मन को सदा संभालो संग करो जब किस भी जन का त्यान न त्यागो निज प्रभुजी का संग न रिकाना कर पाना ब्रह्म चर्य का नेम निभाना नारी पास ना बैठन पाओ आँख से आँख ना कभी मिलाओ गुरु को मात पिता तुम मानो बंधु बांधव सभी कुछ जानो आलस निद्राधन और नारी ब्रह्म चर्य के सब ये वैरी मौन को धारण करके रहना विशेन जग के चित में वैना बात करे जब जग की कोई जाप करे गुरु मंत्र सोई चर्चा जग की हो जिस काल करो सिमरन तुम देन दयाल गुरु मंत्र जिस चित बसे व्यापे ना जगताही गुरु मूरत सिमरन करे संकट सबनन साही मन वचन और निज कर्म से दुखी न करना किसी को इन से जीवन का यह नियम बनाना सत्य वचन पे अटल हो रहना होवे सत्य सत्य जो बात लज्जावो ना तुम उस से तात सत्य वचन ही मुख पर लाओ हिंसा चोरी से बच पाओ मोह जगत का तुम दो त्याग सत्य गुरु चर्णी हो अनुराग गुरु से पहले ब्रातह जागो शेन करें गुरु पाओं लागो परीग्रह से बच के चलना गर्थ का संग रहना तुम करना ब्रहम चर्य के नेम कठोर खुशी खुशी सब पालो भोर ब्रहम चर्य के नेम को पाले शुद्ध मनुश्य असंभव हैं वे पालने जिसका चित कलूश्य यग्यो पवीत जो तुम है धारा इसका जान महत्वा भारा तीन तार जो तुम है धारी बंधे सूत में हो बलकारी पित्री रिण इकतार जतावे दूजी रिशिरिण को बतलावे तीजी देवरिणों की तार यग्यो पवीत का समझो सार तीन रिणों से हो वो उरिण रहन पाएना लेश भीरिण तार न करना कभी मलीन रहे शुद्ध और सदान वीन पांच यग्य तुम नित ही करना गुरु सेवा को चित में धरना गुरु की आज्या सदा संभारो धर्म करो वा आत्म उद्धारो गुरु की आज्या मान करो करिये साधन योग धर्म कर्म अनुरक्त रहे त्याग करो जग भोग हरानन्द आचार्यने दीना यह उपदेश प्रण कीना गोपालने पालू में आदेश वपालानन्द के सब ये ध्यान पढ़े सुने जोला करकान उपदेश मिले उसे बहु भारी प्रभू कृपा का बन अधिकारी वपालानन्द प्रभू पगलागा पुन्य कर्म तब उसका जागा देव्य द्रिष्टे प्रभु जेने देने इश्वर की दिव्य स्रिष्टे चेने हर दम रहत प्रभू के संगा ध्याने बना भया प्रभु अंगा श्री प्रभु राम लाल जेकि जैशर्णम श्री सद्गुरु देव जेकि जैशर्णम ध्यानी भक्त बिहारी लाल मंगल भवन मंगल हारी श्री राम मुलख प्रभुजी जग सुखकारी एक चरित्र हम और बतावें ध्याने जन की कथा सुनावें बिहारी लाल था उसका नाम फैक्टरी में वह करता काम अमरित सर का वहता वासी प्रभुचर्णों का भी विश्वासी नित्या प्रातह गहता आता प्रभुचर्णों में शीष जुकाता सेवा प्रभुकी करके जाता अथवा योग समाधिल गाता निश्दिन प्रभुका नाम दे आता उसे न भक्ती बिन कुछ भाता प्रभुदर्शन कर घर को जाता भोजन कर फिर काम सिधाता दैनिक फुसका यही था नेम प्रभुचर्णों में अटल प्रेम प्रभुचर्णों में प्रेम था और नित्य यह नेम प्रभुचर्णों में वंदना करता सहित प्रेम इक दिन जब प्रभुचर्णी आया और ध्यान में बैठ दिखाया प्रभु कृपासे भई समाधी माया की सबनाशी व्याधी घंटे कई समाधी असीना घर जाने का नाम न लीना फैक्टरी का भी काल विहाया समाधी से न उठवे पाया पतनी ने तब मन ही विचारा क्यों कर पतिना सदन पदारा भेजा निज सुत को तत काल देख आवे जा पिता का हाल बालक आश्रम में चली आया प्रभु चरणी आशीष जुकाया निजमाता की विथा सुनाई हेत पती जिस चिंता लाई सुनी प्रभु ने बात जब कहन लगे है बाल अभी गया है तात तव हो वो मत बेहाल बालक फैक्टरी में चली आया पिता को बैठे वहाँ उस पाया घर पर जा सब बात बताई जो कुछ वहाँ उस देख थी पाई माता को तब दीन संतोश देखे पुज्य पिता बिन रोश प्रभु जी से सब जान के हाल गया मैं आफिस में ततकाल पुज्य पिता बहु काम में लागे मैं गया ना उनके आगे सीधा दोड मैं घर को जाऊं आपको आकर सब बतलाऊं ऐसा कह कुसलीन श्वास माता मन उपजा विश्वास भोजन पका था पड़ा तयार भेज दिया आफिस ततकाल आफिस भोजन भेज कर लीना सुख का श्वास बीती चिंता की घड़ी पूत बंदाई आस आश्रम की अब बात बतावें प्रभु महिमा को जिमि लख पावें समाधी मैं जब वहता लेना विहारी लाल सुखी आसीना प्रभु जी ने बहुत रिश्य दिखाए लोक लोकांतर उसे घुमाए इतने मैं बहु काल विहाया ओफिस का वेला हो आया समाधी से नाम भक्त उठाया उसका प्रभु खुद रूप बनाया अफिस में तत कालप धारे उसके काम किये वहां सारे सर पर हो जब खुद भगवान भक्त की जावे क्यों फिर आन नर्से की जसहुंडे तारी उसे बनाया रूप विहारी इक विहारी ध्यान आसे ना दूज्या आफिस कार जके ना प्रभु का प्राकृत रूप भी था आसन आसी ना सैस्त्र शेष ना कथ सके प्रभु की महिम असीम बिहारी स्वयम ध्यान में मगना रूप विहारी आफिस लगना स्वयम प्रभु आसन आसी ना आफिस का भी कार जकी ना ब्रह्मा जब थे ग्वाल चिपाए कृष्ण चंद्र बहु रूप बनाए आयोध्या वासी मिलने आए राम चंद्र थे बहु बनापाए प्रभु जी वही अब महिम दिखाई अपने भक्त को बये सहाई सनातन रीत यही चली आई सदैव भक्त के प्रभु सहाई बिहारी लाल जब ध्यानत आगा प्रभु चरणी तब आकर लागा घटि का प्रभु जी ने दिखलाई विलंब भया यह बात बताई कर प्रणाम तुरंत सिधाया दौडा दौडा ओफिस आया मर्यादा को प्रभु पाल दिखावें भक्तों को मर्याद सिखावें मर्यादा से प्रभु करें प्यार उलंगन उसका नास विकार पुरुशोत्तम मर्याद के पाल रहे मर्याद शरणी आवे भक्त जना कृपा करें अगाध आफिस में चल कर वह आया विलंब भया है डर्मन पाया जब से अधिकारी मिल पाया अपना दोश उसे जत लाया विस में से अधिकारी देखे क्या कहते हो भाई पुले खे ठीक समय पर तो तुम आये निजहस्ताक्षर भी कर पाये किस कारण हो भय अस्वस्थ विस्मृतिने जोली नाग्रस्त पान करो जाकर तुम पानी दूर भय जिस से परिशानी सारा काम तो है तुम की ना देखा खुद में बहत पसीना शायद परिशम की थकान जिसने कीन तुम्हें हैरान जाकर लो कुछ तुम वेश्राम सच मुच कीना बहुत ही काम देख तुम्हारे काम को मुधित हमारा चित्त तुम ही सरीखे नरन से सच मुच मेरा हित्त सुन अधिकारी की वहवानी प्रभु की दया बिहारी जानी शत्षह करे मन में प्रणाम राखी लाज है उसकी राम स्वयम रूप जो भक्त का धार करते उसके हित सबकार लाज भक्त की जिमी बच पाए स्वयम करें प्रभु वही उपाए सेवक उसी प्रभु का दासा पूजत चरण सहित विश्वासा आयू भर नहीं और ध्याया उसी प्रभु का ही गुण गाया ऐसा अक्षण कभी नहीं आया ध्यान नाथ का हो विसराया उस प्रभु के चरण जो लागें मुक्ती भुक्ती में वे जन पागें प्रभु चरणों की प्रीत की बाढ़ बहे मन माहीं उमड उमड जग में बहे सेवक के वशनाहीं बिहारी लाल का यह इतिहास पढ़े सुने जो कर विश्वास प्रभु की मूरत उसमन माही दिव्यरूप में रहे समाहीं श्री प्रभु राम लाल जिकी जैशरणम श्री सद्गुरू देव जिकी जैशरणम